नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं नेहा और स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि UPSC क्या है और UPSC की एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है एंड इसकी सैलरी क्या है। इस सारे क्वेश्चन के आंसर आज आपको इस वीडियो में हम देंगे। दोस्तों, आजकल की इस भागदौड़ वाली लाइफ में ड्रीम तो सब देखते हैं, पर उस ड्रीम को पूरा कर पाना वो भी उस कंपटीशन वाले युग में थोड़ा मुश्किल तो है, पर इम्पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि लोगों के पास बड़े-बड़े ड्रीम्स होते हैं और उसे कंप्लीट करने के लिए आंखों में ललक भी होती है। तो दोस्तों, आज के टाइम में हर स्टूडेंट एक बहुत अच्छी गवर्नमेंट जॉब पर लगना चाहता है। सबकी इच्छा होती है कि वो एक अच्छे सरकारी विभाग में एक बड़े अफसर के पोस्ट पर नौकरी पाए। हमारे देश के सारे सरकारी विभागों में बड़े अफसरों की नियुक्ति के लिए एक परीक्षा आयोजित होती है और वो परीक्षा हमारे देश के सबसे सम्माननीय और कठिन परीक्षाओं में से एक है। आप सबने कभी ना कभी UPSC परीक्षा के बारे में तो सुना ही होगा। अगर आप भी UPSC परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं और UPSC परीक्षा से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को एंड तक देखें। तो क्या है UPSC? और UPSC भारत का प्रमुख भर्ती एजेंसी में से एक है। ये सभी भारतीयों की को सेवाओं के लिए नियुक्त करता है, परीक्षाओं का आयोजन करता है, जिससे देश के सर्वश्रेष्ठ सभी सेवाएं सम्मिलित हैं, जैसे कि IAS, IPS, IRS and other सभी सरकारी नौकरियां जो इन परीक्षा में इंक्लूडेड है। तो UPSC का फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन या संघ लोक सेवा आयोग। इनका मुख्य काम ग्रुप ए, ग्रुप बी जैसे श्रेणियों में अधिकारियों को सिविल सेवाओं में भर्ती कराना है। दोस्तों, UPSC के सिविल सेवा परीक्षा में शामिल होने के लिए उम्मीदवार के पास कम से कम केंद्रीय या राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी में किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन की डिग्री होना ज़रूरी है। UPSC देने के लिए उम्मीदवार को ग्रेजुएशन पूरा करना भी अनिवार्य है, यानी कि ग्रेजुएशन के अंतिम वर्ष यानी अंतिम सेमेस्टर में अध्ययन होना अति आवश्यक है। UPSC देने वालों को डिफरेंट कैटेगरी वालों के लिए डिफरेंट डिफरेंट एज लिमिट होती है, जैसे कि सामान्य मतलब जनरल वर्ग के उम्मीदवारों के लिए मिनिमम 21 वर्ष और अधिकतम 32 वर्ष, यानी कि अधिकतम सामान्य वर्ग वाले के लिए 6 बार आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। एससी एसटी वर्ग वाले उम्मीदवारों के लिए उम्र की सीमा होती है 5 वर्ष, 5 वर्ष की उन्हें छूट दी जाती है, यानी कि मिनिमम 21 वर्ष और मैक्सिमम 37 वर्ष। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी वाले उम्मीदवारों को 3 वर्ष की सीमा छूट दी जाती है। ओबीसी कैटेगरी के छात्र के लिए न्यूनतम 21 वर्ष या अधिकतम 35 वर्ष और अन्य पिछड़ा वर्ग के स्टूडेंट के लिए 9 बार UPSC एग्ज़ाम को आप दे सकते हैं। तो इसमें कौन-कौन सी एग्ज़ाम होती है जो UPSC के थ्रू कंडक्ट की जाती है? उसमें है सीएसई मतलब civil service examination, ESE engineering service examination, CDSE combined defence service exam, IFS, Indian Forest Service, NDA, National Defence Examination. आयोग द्वारा विभिन्न सरकारी परीक्षाओं का आयोजन कराना जा, करवाया जाता है, जिसमें IPS, IAS, IRS, IES, NDA, NA, CMS, IFS, CAPF, com combine geo scientist and geologist etcetera परीक्षाएँ इंक्लूडेड है। इसके साथ ही कई अदर सरकारी विभागों में नियुक्ति के लिए परीक्षा का आयोजन भी करवाती है। तो यूपीएससी एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें? दोस्तों, यूपीएससी की परीक्षा हमारे देश में सबसे कठिन परीक्षा में से एक है। इसमें आप ये नहीं कह सकते कि किन किन सब्जेक्ट के प्रश्न यहाँ आते हैं। इसमें आपके सारे विषय के प्रश्न आ सकते हैं, इसीलिए इस परीक्षा को हमारे देश की सबसे कठिन परीक्षा में से एक कहा गया है। आज भी ज़्यादातर स्टूडेंट का ड्रीम होता है कि यूपीएससी क्लियर करें, पर उन्हीं युवाओं का ड्रीम सफल हो पाता है जो कि अपने मेहनत और सही डायरेक्शन में करते हैं। और किसी भी चीज़ में सफल होने के लिए सबसे पहले हमें उसकी इन्फॉर्मेशन जुटा लेनी चाहिए। यूपीएससी की परीक्षा में अंक, अच्छे अंक लाने के लिए आपको निरंतर बहुत ही मेहनत करना होता है। आपको हर एक विषय को बहुत अच्छे से पढ़ना होता है। सारे विषयों की बेसिक जानकारी के लिए आपको कक्षा सिक्स से टेंथ तक एनसीईआरटी की सारी किताबें पढ़नी होती है। इसके अलावा आपको computer एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन होना भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले किताबों का सही चुनाव अति आवश्यक है। आपको उन्हीं किताबों का अध्ययन करना चाहिए जो यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए सुझाए जाते हैं। आपको उन किताबों को एक नहीं दो तीन बार पढ़ना चाहिए। पहली बार में आपको चैप्टर डिसाइड करना होगा कौन कठिन है और कौन ईजी। दोबारा जब पढ़े तब उसे अहम चैप्टर है यानी कठिन वाले उससे शुरुआत करें। अगर आप प्रीलिम या मेंस में, मेंस से पहले इन किताबों का एक बार फिर अध्ययन कर लेंगे तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा, जिसमें आम भाषा में स्टूडेंट रिवीजन कहते हैं। दूसरी बात, अगर आपको मालूम है कि सिविल सर्विस एग्ज़ाम में करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज यानी कि जी के काफ़ी मायने रखते हैं, एक हद तक कहे तो ये काफ़ी ज़रूरी भी है। पेपर वन करंट अफेयर और जीके में कम से कम थर्टी फोर्टी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। इन चीज़ों को पूरा करने के लिए किताबों के साथ साथ आपको न्यूज़पेपर और मैगज़ीन रोज़ाना अध्ययन करना भी अति आवश्यक है। अंतिम और सबसे आखिरी बार जो सिर्फ यूपीएससी ही नहीं बाकी परीक्षाओं के लिए भी ज़रूरी है, वो तैयारी शुरू करने से पहले एक रूटीन बनाना और उसे अमल करना। इसके लिए आपको ten to twelve month routine बनानी होगी और इस रूटीन को आपको समय के अनुसार पेपर वन और पेपर टू के लिए बांटना होगा। पेपर टू ये पेपर वन के बाद होगा। अगर आप पेपर वन में अच्छे अंकों के साथ पास हो जाते हैं यानी पेपर टू क्वालिफाइंग पेपर है, इसीलिए सबसे पहले आपको ज़्यादा फोकस पेपर वन यानी जनरल स्टडी पर करना होगा। और अगर आप आप तैयारी किस प्रकार कर रहे हैं इसके लिए आपको डेली मॉक टेस्ट देना भी ज़रूरी है। इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस डायरेक्शन में और किस लेवल तक पहुँची है। उसी हिसाब से आप अपनी रूटीन में चेंजेस भी ला सकते हैं ताकि आपकी तैयारी और भी अच्छी हो सके। दोस्तों, आपको यूपीएससी की टेन से फिफ्टीन साल पुराने प्रश्नों का हल भी करना बहुत ज़रूरी है। इन प्रश्नों में हमें अंदाज़ा लग जाता है कि किस किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पूछे जा सकते हैं और इसमें हम अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। यूपीएससी की सिविल सर्विस की परीक्षा में दो पेपर होते हैं। पहला paper civil service aptitude test paper और दूसरा पेपर जनरल स्टडी या जनरल एबिलिटी टेस्ट होता है। पहला पेपर जो कि टू आवर्स का होता है और टू हंड्रेड मार्क का होता है। तो इसमें राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समकालीन घटनाएँ पूछी जाती है। भारत का इतिहास और भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, भारत और विश्व का भूगोल, भारतीय राजनीति विज्ञान और शासन संविधान, राजनीतिक तंत्र, पंचायती राज, लोकनीति अधिकार समस्या एटसेट्रा। आर्थिक और सामाजिक विकास, धार्मिक विकास, गरीबी समावेशी समावेशी विकास और अदर सामाजिक और आर्थिक समस्या, पर्यावरण, जैव विविधता और जलवायु परिवर्तन, सामान्य विज्ञान। पेपर दो इसमें आपके पास होना अनिवार्य है। इससे पहले पेपर का अंक नहीं जोड़ा जाता। तो इसमें कुछ ऐसे पूछे जाते हैं, पढ़ पढ़ कर उसके आधार पर जवाब देना, कम्युनिकेशन स्किल, तार्किकता से जुड़े सवाल, निर्णय लेने और समस्याओं को सॉल्व करने से रिलेटेड क्वेश्चन, मानसिक योग्यता से जुड़े सवाल, बुनियादी गणित से जुड़े सवाल, सांख्यिकी से जुड़े सवाल। देन आपका मेंस का सिलेबस होता है। मेंस में कुल नौ पेपर होते हैं। उसमें से दो पेपर थ्री हंड्रेड मार्क्स के होते हैं, यानी उस, उसमें पास होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फाइनल मेरिट के लिए उनमें मार्क्स को नहीं जोड़ा जाता। बाकी के पेपर सात पेपर में निबंध, सामान्य अध्ययन का चार पेपर और दो ऑप्शनल पेपर होते हैं, जो पेपर टू फिफ्टी मार्क्स के होते हैं, यानी कुल सत्रह सौ पचास अंकों पर आपका पेपर होता है। ये सातों पेपर में हासिल मार्क के बेसिक पर ही आपका फाइनल मेरिट तैयार होता है। देन आपका होता है पर्सनालिटी टेस्ट। मेंस एग्ज़ाम के बाद आपका पर्सनालिटी टेस्ट यानी आम भाषा में कहे तो इंटरव्यू होता है। इसमें केवल आपके विषय पर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बल्कि उम्मीदवार के हाजिर जवाब की परीक्षा भी ली जाती है। उम्मीदवार के आत्मविश्वास की परीक्षा ली जाती है। किसी भी कठिन परिस्थिति में उम्मीदवार की निर्णय लेने की कैपेसिटी को परखा जाता है। यूपीएससी परीक्षा का सबसे कठिन चरण होता है इंटरव्यू। ज़्यादातर स्टूडेंट इंटरव्यू में ही फेल हो जाते हैं। जैसा कि पहले मैंने आपको बताया, यूपीएससी के लिए डिफरेंट पदों पर एग्ज़ाम लिए जाते हैं, यानी डिफरेंट डिफरेंट सैलरी भी होती है। इंडियन फॉरेन सर्विस की बात की जाए तो इसकी सैलरी आपकी होती है बारह हज़ार से नब्बे हज़ार तक, उनकी रैंक पर डिपेंड करता है। अगर बात इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की की जाए तो इनकी सैलरी होती है पंद्रह हज़ार से सिक्सटी सेवन थाउजेंड तक। इंडियन रेवेन्यू सर्विस की बात की जाए तो इन, इनकी पर मंथ सैलरी होती है एट, एटी थाउजेंड तक। इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विस की सैलरी होती है वन पॉइंट फाइव लाख तकरीबन। सैलरी के अलावा ग्रुप ए, ग्रुप बी के सरकारी कर्मचारियों को बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी यहाँ मिलती है और इन्हें समाज में बहुत ज़्यादा सम्मान भी मिलता है।
सो फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो देखकर काफ़ी अच्छा लगा होगा एंड इस वीडियो के थ्रू आप यूपीएससी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जान गए होंगे। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट कर दे ताकि मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।